नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। आपको बता दें, लगातार इस वक्त की बड़ी बात हो जाती है बीजेपी के लिए संकट की घड़ी, यानी बिहार के कद्दावर नेताओं का बीजेपी पर ताबड़तोड़ बोलना, बीजेपी के फैसले पर बोलना, चाहे बात हो जाती है upendra kushwaha या फिर chirag paswan या जीतन राम मांझी, आए दिन जिस तरह से वो NDA में रह करके कहा जाए तो बीजेपी के बारे में कुछ ऐसी बातें बोल जा रहे हैं जो कहीं ना कहीं घटक दलों के लिए एक संकट की बात हो जाती है और कहा जाए तो सीटों को लेकर बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो आज तमाम मुद्दों पर बातचीत करेंगे। बातचीत करने के लिए मेरे साथ मेरे सहयोगी विकास मौजूद है। विकास, इन दिनों जिस तरह से बिहार के नेताओं का बीजेपी के फैसले पर नाराजगी जताना या फिर कहा जाए तो सीटों को लेकर बार बार तंज कसना कितना सही हो जाता है, आप बताना बताइए हमारी जनता को।
देखिए, अगर हम आपको बता दें तो जिस तरीके से इस वक्त बीजेपी रणनीति अपना रही है, जो बीजेपी का काम है, जो रणनीति है, उसको पर सवाल उठ रहे हैं, उनके जो निर्णय निकलकर सामने आ रहे हैं उस पर सवाल उठ रहे हैं और इस पर सवाल विपक्ष उठाए उससे पहले NDA के घटक दल के ही जो बड़े चेहरे हैं वो उठा दे रहे हैं।
जी। बिल्कुल।
यानी कि जो काम विपक्ष को करना चाहिए वो काम विपक्ष तो नहीं कर रही है, पर अपने ही घटक दल के बड़े नेता जरूर कर दे रहे हैं, जिसके बाद विपक्ष को भी एक मुद्दा मिल जा रहा है और उस मुद्दे से विपक्ष तो सरकार को घेर ही रही है, लेकिन NDA में ही रहकर NDA के ही बड़े चेहरे जो हैं वो अपने ही सरकार को घेर रहे हैं।
जी। जी।
ऐसे में लगातार तस्वीरें जो निकलकर सामने आ रही है कि chirag paswan हो या जीतन राम मांझी हो, chirag paswan केंद्र से जो निर्णय निकलकर आ रहे थे उसके खिलाफ बोल रहे थे, तो जीतन राम मांझी जो हैं वो बिहार सरकार के nitish kumar के जो निर्णय है उस पर सवाल उठा रहे थे।
जी।
ऐसे में बीजेपी और nitish kumar अब परेशान हो गई है और इसी कड़ी में अब नया नाम भी निकलकर सामने आ रहा है, upendra kushwaha. जी हां, आप सबने देखा कि upendra kushwaha किस तरीके से काराकाट चुनाव हारते हैं, उसके बाद भी NDA उन्हें पर भरोसा जताती है, NDA उनको सांसद बनाती है राज्यसभा का, लेकिन शपथ अब तक हुआ नहीं है, लेकिन उससे पहले upendra kushwaha ने अपना तेवर दिखा दिया।
जी।
सांसद बनते ही अब upendra kushwaha ने NDA के खिलाफ सबसे बड़ा बयान दिया है। सांसद बनते ही upendra kushwaha ने सीधा सीधा NDA को ललकार दिया है और बिहार सरकार को।
जी विकास जी। जी विकास जी, जिस तरह से अभी आपने upendra kushwaha का जिक्र किया तो आपको बता दें कि वही upendra kushwaha जो काराकाट से चुनाव के लिए खड़े उतरे थे, लेकिन वहां से हार का सामना करना पड़ा। उसके बाद बीजेपी ने उन्हें राज्यसभा भेज दिया और इसके बाद upendra kushwaha का तेवर बिल्कुल बदला नजर आ रहा है। उन्होंने आते ही कहा जाए तो विधानसभा और लोकसभा के चुनाव नीति पर बड़ा सवाल खड़ा कर दिया। उनका साफ तौर पर कहना है कि दोनों के फॉर्मूला अलग होते हैं, इसमें करेक्शन करने की जरूरत है। हालांकि चुनाव को काफी गंभीरता से ले रहे हैं upendra kushwaha इस वक्त।
बिल्कुल, देखिए upendra kushwaha को क्या लग रहा है कि वो NDA के वजह से चुनाव हार गए?
जी जी
upendra kushwaha अब तक ये मानने को तैयार नहीं है कि जो वहां पर काम किए काराकाट में, उससे काराकाट की जनता बेहद ज्यादा नाराज थी।
बिल्कुल।
मैं इसलिए ये बात कह सकता हूं क्योंकि मैं खुद लोकसभा के चुनाव में upendra kushwaha जी के पार्टी के ओर से जो सर्वे हुआ था उस सर्वे में गया हुआ था और उसके बाद जो मैं देखा वहां पर वो हैरान करने वाली थी। upendra kushwaha से लोग वहां पर इतने ज्यादा नाराज थे कि upendra kushwaha का नाम तक सुनना नहीं चाहते थे।
जी विकास जी
सीधा कहते थे कि upendra kushwaha किसी भी कीमत पर हमें नहीं चाहिए, सीधा पवन सिंह और नहीं तो जो वहां के सांसद हैं उनका नाम लिया जा रहा था।
जी।
upendra kushwaha दूर दूर तक नहीं थे। और ये नीति जो है upendra kushwaha की, जो काम करने का तरीका था, और यही कारण रहा कि काराकाट की जनता ने upendra kushwaha को अपनाया नहीं, पसंद नहीं किया।
पसंद नहीं किया जी।
लेकिन upendra kushwaha को ये लग रहा है कि जो बीजेपी की रणनीति रही जिसके वजह से नाराज होकर पवन सिंह चुनावी मैदान में उतर गए काराकाट से, पवन सिंह का अहम योगदान रहा upendra kushwaha को चुनाव हरवाने में।
जी। बिल्कुल।
ठीक है, ये रोल रहा और यही कारण रहा कि बीजेपी को आरा सीट भी हारनी पड़ी और तमाम कई सीटें हारनी पड़ी और जहां पर राजपूतों का दबदबा था वहां पर पवन सिंह ने सीधा सीधा फैक्टर दिया।
बिल्कुल बिल्कुल विकास जी।
लेकिन अब मसला हो जाता है विधानसभा चुनाव का। विधानसभा चुनाव में तमाम पार्टियां चाहती है कि जिसकी जहां पर ज्यादा पकड़ है उस पार्टी को सीट दी जाए।
जी।
ये नहीं कि आ, मेरा अगर आरा क्षेत्र में पकड़ है तो मुझे आरा ना देकर काराकाट दे दिया जाए, आज जिसका काराकाट में पकड़ है उसको आरा दे दिया जाए।
काराकाट दे दिया जाए, बिल्कुल।
तो यही कारण है कि अब upendra kushwaha ने सीधा बीजेपी की रणनीति पर सवाल उठाया है। और upendra kushwaha और chirag paswan इस वक्त दोनों अगर एक हो जाते हैं, दोनों इसलिए अगर एक हो जाएंगे क्योंकि लगातार बीजेपी के खिलाफ दोनों बोल रहे हैं और अगर फैसलों पर नाराजगी जता रहे हैं।
जी बिल्कुल, फैसलों पर नाराजगी जता रहे हैं जी।
हालांकि केंद्र सरकार के जो फैसले आ रहे हैं उस पर जीतन राम मांझी खामोश रह रहे हैं, उस पर जीतन राम मांझी नाराजगी नहीं जता रहे हैं। लेकिन upendra kushwaha और chirag paswan जो नाराजगी जता रहे हैं और अगर दोनों एक होते हैं तो एक खतरे की घंटी NDA के लिए होगी, बीजेपी के लिए होगी।
जी।
ऐसे में nitish kumar ने बड़ा फैसला कर लिया है। nitish kumar का जो फैसला है वो सीधा सीधा बीजेपी को मैसेज भेज दिए हैं कि जो आपके घटक दल हैं वह आपको मुबारक, हमें नहीं।
जी बिल्कुल।
हम आपके घटक दल को लेकर साथ में नहीं चल सकते हैं। आप तय कीजिए कि आपको किसे कहां से चुनाव लड़वानी है, किसे कहां पे सीट देनी है। nitish kumar की पार्टी यानी कि जो nitish kumar का पार्टी है उसका जो सीट है जहां से वो चुनाव लड़ते हैं वहीं से चुनाव लड़ेंगे, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा।
जी।
और ये फैसला nitish kumar जो है वो सीधा सीधा दिल्ली तक भिजवा दिए हैं कि आपका घटक दल है, आपका सिर दर्द है, आप अपना सिर दर्द को अपने पास रखिए, हमसे उनसे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जो सहमति बननी चाहिए गठबंधन में वो सहमति नहीं बन पा रही है।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल। जी।
और यही कारण है कि nitish kumar ने सीधा सीधा बीजेपी को संदेश भेजा है कि आपका सिरदर्द आपको मुबारक, हमें इससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जो सहमति नहीं बन रही है और ये सहमति न बनने का कारण 2025 का जो विधानसभा चुनाव होगा इसमें इसका खामियाजा हमें भुगतने को पड़ सकता है।
जी।
और यही कारण है कि अब nitish kumar ने सीधा सीधा मन बना लिया है कि chirag paswan के साथ साथ upendra kushwaha की पार्टी से दूरी बना ली जाए, क्योंकि ये दोनों ऐसी पार्टी है कब बगावत कर दे, कब साथ छोड़ दे अपने फायदे के लिए, ये किसी को नहीं पता।
जी विकास जी। जी, लेकिन इस वक्त की बड़ी बात हो जाती है कि upendra kushwaha जिस तरह से सक्रिय हुए हैं, कहा जाए तो upendra kushwaha इस बात को पूरी तरह से समझते हैं। जिस तरह से कहा जाए काराकाट लोकसभा चुनाव में उनके साथ जो भी हुआ, हालांकि ये भी कहा जा रहा था कि पवन सिंह को उनका फैक्टर बना करके चुनाव में उतारा गया था, लेकिन इस वक्त upendra kushwaha इन बातों को समझते हैं कि इस वक्त बिहार में सबसे ज्यादा किसी का चर्चा है तो वो है chirag paswan. कहीं यही तो कारण की वजह से नहीं वो chirag paswan के साथ ताल में ताल मिला रहे हैं और बीजेपी के फैसले पे वो भी नाराजगी जता रहे हैं। क्या लगता है आपको विकास जी?
देखिए, upendra kushwaha को अच्छे से पता है कि अगर हम बिहार में विधानसभा चुनाव में सीट चाहिए और अगर हम और chirag paswan निर्दलीय अपने एक गठबंधन करके भी आ जाते हैं तो हमें बहुत फायदा होगा।
जी फायदा होगा, बिल्कुल
आ, इसमें क्या है कि अगर chirag paswan को 20 सीट मिलेगी, इससे ज़्यादा तो बीजेपी देने नहीं जाएगी।
जी।
upendra kushwaha को 5 से 6 सीट अगर मिल जाती है तो वो भी बहुत है।
मिलेगी, बिल्कुल बिल्कुल जी।
हाँ, लेकिन ठीक है, आ, इसके बाद में अगर chirag paswan और upendra kushwaha लड़ते हैं तो सीधा सीधा उनके पास कितने सीट होंगे, दो सौ तैंतालीस जो सीट है वो आ, होंगे और वो हर जगह से अपना चुनावी मैदान में उतारेंगे।
जी।
तो उनको आ, chirag paswan और upendra kushwaha को इस वक्त ये लग रहा है कि हमें ज़्यादा फायदा होगा अगर हम खुद चुनावी मैदान में उतर जाए।
जी।
और यही कारण है कि बीते दिनों ही chirag paswan मटिहानी से अपना विधायक जो है उसकी घोषणा कर देते हैं, जीत का माला भी पहना देते हैं बिना NDA के समर्थन के, बिना NDA से बात किए हुए। और
लेकिन कहीं ना कहीं NDA से बिना बात किए, उनके फैसले से बिना किसी राजामंदी के जिस तरह से chirag paswan इस वक्त कार्य कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उन्हें बिहार विधानसभा चुनाव में इसका सामना भी करना पड़ सकता है।
सामना करना पड़ सकता है, बीजेपी एक्शन ले सकती है। जब बीजेपी पावर स्टार पवन सिंह को हटा सकती है तो chirag paswan को भी हटा सकती है।
जी।
और यही कारण है कि बीजेपी को अच्छे से पता है कि अब चिराग को किस तरीके से बढ़ता जो कद है उसे रोकना है और उसके लिए पशुपति पारस की पार्टी में जान भी फूकी जा रही है।
बिल्कुल। जी।
अब पशुपति पारस का देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात होने वाली है और ये मुलाकात राज्यपाल को लेकर होगी कि कब राज्यपाल बनाया जा रहा है पशुपति पारस जी को, प्रिंस राज को कब मंत्री बनाया जा रहा है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल हाँ जी।
वैसे में देखिए इस वक्त बिहार की राजनीति बेहद गर्म है। गर्म रहने का कारण सिर्फ और सिर्फ दो चेहरे, chirag paswan और upendra kushwaha. और ये दो ऐसे चेहरे हैं जो कभी भी बीजेपी के लिए खतरे की घंटी बन सकते हैं, NDA के लिए खतरे की घंटी बन सकते हैं और जिसकी वजह से इन्हें बड़ा नुकसान भी उठानी NDA को पड़ सकती है, बीजेपी को पड़ सकती है।
जी।
और ये अब सब फॉर्मूले पर नीतीश कुमार जो है सब कुछ आजमा चुके हैं और नीतीश कुमार ने जो मैसेज भेजवाया है वो मैसेज पर अब बीजेपी विचार भी करेगी कि आखिरकार करना क्या है, किसे कितनी सीट देनी है, क्योंकि यहाँ सीधा सीधा बीजेपी का जो सीट है अब उसी में ये सबको देनी है, क्योंकि नीतीश कुमार इन्हें एक भी सीट देने नहीं जा रहे हैं।
जी। बिल्कुल। जी।
नीतीश कुमार जो सीट से लड़ते हैं उस सीट से लड़ेंगे, जितने सीट पर लड़ते हैं उतने ही सीट पर लड़ेंगे। अब बीजेपी के लिए बड़ा सिरदर्द, नीतीश कुमार को अच्छे से पता है कि बीजेपी मेरे बिना कुछ नहीं बिहार में, और बीजेपी को भी ये पता है, नरेंद्र मोदी को भी ये पता है कि अगर बिहार में हमें सरकार में रहना है तो नीतीश कुमार को साथ रखना होगा।
बिल्कुल।
नीतीश कुमार के जो वोटर है वो किस तरीके से बीजेपी को फायदेमंद बनेंगे, फायदा देंगे, और यही कारण है कि बीजेपी बार-बार ना चाहते हुए भी नीतीश कुमार के सामने घुटने टेकती है और एक बार फिर से बीजेपी नीतीश कुमार के सामने घुटने टेक रही है और chirag paswan, upendra kushwaha पर बड़ा फैसला बीजेपी ले सकती है, दोनों को पार्टी से निकाल भी सकती है।
जी। जी। जी विकास जी। तो जैसा कि अभी आपने विकास जी को सुना, हमने तमाम मुद्दों पर बातचीत की। हालांकि अभी जिस तरह से माहौल बना है, हालांकि upendra kushwaha कई बार ऐसी बातें, आज upendra kushwaha पटना भी आ रहे हैं दिल्ली में मुलाकात के बाद, इसके बाद आपको बता दें upendra kushwaha यहाँ आते जिस तरह से बयानबाजी करना शुरू कर दिया, उनका साफ तौर पे कहना है कि जो चार्जशीट है या फिर कहा जाए तो सीटों को लेकर, बंटवारों को लेकर किन सीटों पर किसे उम्मीदवार के रूप में खड़ा चाहिए या किसे कितना सीट देना चाहिए, इतना ही नहीं upendra kushwaha ये भी बात का दावा करते हैं कि लोकसभा और विधानसभा के चुनाव में जमीन आसमान का फर्क होता है और ये चीज बीजेपी के लोगों को और NDA के लोगों को सुनना चाहिए। इतना ही नहीं, उन्होंने nitish kumar पर भी जमकर बोला। उनका साफ तौर पे कहना था कि जब बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar समर्थन के दौरान लोगों से संबोधन के दौरान स्टेज से उनका कहना ये कि मैं महागठबंधन में नहीं जाऊंगा, मैं NDA का हूं, तो ये तो साफ तौर पे जाहिर है कि nitish kumar NDA में है ही, तो ये बातें वो बोल करके आखिर इशारा किसे करते हैं। तो तमाम मुद्दों पर upendra kushwaha सक्रिय हो गए, लेकिन क्या होगा, क्या बीजेपी इन नेताओं को लेकर बड़े फैसले लेंगे या फिर ये नेताओं का जलवा चलेगा, देखने वाली बात हो जाएगी। तब तक के लिए आप बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।